Hello everyone, commerce Adhhyan में आज हम देखेंगे Cost accounting में overheads, indirect expenses and on cost. Cost accounting से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस बन चुके हैं, सो आप चैनल पर विजिट कर कर उन वीडियोस को देख सकते हैं या फिर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, उसके थ्रू भी आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। इस वीडियो में इनके बीच में हम जानेंगे कि किस तरह से ये एक दूसरे से अलग हैं और क्या डिफरेंसेस होता है और किस तरह से हम इसे फाइंड आउट करते हैं। और अगर मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल पर नए विजिटर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, I hope उनको यहाँ से पूरी हेल्प हो जाएगी और मैं कोशिश करूँगी कि मैं और ऐसे ही वीडियोस लेकर आती रहूँ, इसलिए मुझे आप कमेंट करके अप्रिशिएट ज़रूर किया करिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियोस लेकर आती रहूँ। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं difference between overheads and indirect expenses. Indirect expenses is only a part of overheads. Indirect expenses अपने आप में वो होते हैं, वो ज़रूरी होता है करना, तभी आपका जो प्रोडक्शन का काम है वो हो पाता है। एक होता है डायरेक्ट कॉस्ट या फिर डायरेक्ट एक्सपेंसेस जो प्रोडक्शन पर डायरेक्ट इम्पैक्ट डालते हैं, ठीक है। अब indirect expenses की बात करते हैं तो ये इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं इफेक्ट डालते हैं प्रोडक्शन पर और उससे रिलेट करते हैं और ये एक्सपेंसेस करने होते हैं। ओवरहेड जो होता है वो होता है overheads equal to indirect material plus indirect labour plus indirect expenses. ये सब जब इंक्लूड हो जाते हैं तो क्या बन जाता है, overheads बन जाता है। आपने सुना होगा ना, factory overhead, office overhead, selling overhead, तो वो ये वही सब है। जैसे कि यहाँ पे ओवरहेड है हंड्रेड, तो उसमें से पच्चीस रुपये इनडायरेक्ट मटेरियल होगा, पच्चीस रुपये इनडायरेक्ट लेबर हो सकता है और indirect expenses फिफ्टी रुपीज़ हो सकते हैं। Indirect expenses की बात करते हैं, सो अगर इसे फाइंड आउट करना हो तो हम क्या करेंगे, indirect expenses को फाइंड आउट करने के लिए overheads minus indirect material and indirect labour, तो क्या आ जाएगा आपका, indirect expenses find out हो जाएगा। अभी हम यहाँ पर बात करते हैं difference between overhead and on cost. क्या होता है ओवरहेड एंड oncost का यहाँ पर मतलब, किस तरह से हम फाइंड आउट करते हैं। Generally the terms overhead and on cost are used as synonyms to each other. इन दोनों ही शब्दों को सिनोनियम की तरह यूज़ किया जाता है, जिनकी ज़्यादातर मीनिंग जो होती है वो सेम होती है, हल्का सा डिफरेंस होता है वो देख लेते हैं। But there is an important technical difference between these two terms. Technical difference की बात करें यहाँ पर तो जिस तरह से हम इसे फाइंड आउट करते हैं ना, बस ये थोड़ा सा अंतर होता है दोनों में कि जो oncost है उसे हमें कैलकुलेट करना होता है और ओवरहेड पहले से दिया होता है कि फैक्ट्री ओवरहेड इतना है, ऑफिस ओवरहेड इतना है, क्योंकि फैक्ट्री में भी बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, तो वो सारे एक्सपेंसेस जब इंक्लूड हो जाते हैं तो क्या बन जाता है, फैक्ट्री ओवरहेड। ऐसे ही ऑफिस में बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, जब उसमें वो सारे एक्सपेंसेस इंक्लूड कर दिया जाता है तो वो क्या बन जाता है, overheads, ऑफिस overheads बन जाते हैं। ऐसे ही सेलिंग ओवरहेड होते हैं, जिसे हम डिस्कस करेंगे जब हम कॉस्ट शीट को डिस्कस करेंगे तो उसमें आपको मैं डीपली चीज़ों को एक्सप्लेन करूँगी।
अब हम बात करते हैं यहाँ पर between these two terms. So इन दोनों में थोड़ा सा यही डिफरेंस होता है किस तरह से कैलकुलेशन किया जाता है। Overhead includes all actual indirect expenses. So overhead जैसा मैंने ऊपर बताया उसमें जितने भी indirect expenses होते हैं वो इंक्लूड होते हैं। But on cost is expressed in terms of percentage on the basis of data of overheads. और जो आपका Oncost है, बोल दे अगर क्वेश्चन में ये हो कि वर्क्स Oncost इतनी है या ऑफिस Oncost क्या है, तो किस तरह से आप उसे फाइंड आउट करेंगे, तो ये डिपेंड करता है जो भी आपके पास डेटा अवेलेबल है overhead से रिलेटेड, तो उसके बेसिस पे हम क्या करते हैं कि हम परसेंटेज निकाल लेते हैं। सो सिंपली ऑन का Oncost क्या होता है, Oncost को हम एक्सप्रेस करते हैं इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, ठीक है, परसेंटेज में हम इसे एक्सप्रेस करते हैं। कैसे करते हैं चलिए देख लेते हैं। एक छोटा सा मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिया, इसके माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ और मुझे उम्मीद है, मुझे पूरा यकीन है आपको ईजिली समझ में भी आ जाएगा। Material twenty thousand, labour ten thousand, factory overhead five thousand, office overhead five thousand. Statement of cost मैंने यहाँ पर प्रिपेयर किया है ऐसे ही जनरली नॉर्मली मेन जो कॉस्ट शीट बनती है वो थोड़ी सी बड़ी बनती है, उसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड करते हैं जिसे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। बात करते हैं मटेरियल, तो यहाँ पर ले लेते हैं ट्वेंटी थाउजेंड, ऐड कर देंगे उसमें हम लेबर जो कि है टेन थाउजेंड, तो हो जाएगा थर्टी थाउजेंड हमारी प्राइम कॉस्ट आ जाएगी। अब हम बात करते हैं फैक्ट्री ओवरहेड जो कि है फाइव थाउजेंड, इंक्लूड कर देंगे तो हमारी वर्क कॉस्ट या फैक्ट्री कॉस्ट आएगी थर्टी फाइव थाउजेंड। अब हम बात करते हैं ऑफिस ओवरहेड की, इसे इंक्लूड कर देते हैं तो फाइव, तो क्या आ जाएगा है यहाँ पर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितना फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। अभी हम बात करेंगे फैक्ट्री Oncost कैसे फाइंड आउट करेंगे। ओवरहेड दिया होता है क्वेश्चन में, आपको फाइंड आउट नहीं करना होता है, ठीक है, डायरेक्ट दिया होगा, डायरेक्ट फैक्ट्री ओवरहेड दिया होगा या फिर फैक्ट्री से रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं हम उसको एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं और वो क्या बन जाते हैं फैक्ट्री ओवरहेड, और ऑफिस के सारे एक्सपेंसेस हम एक जगह ले लेते हैं तो वो क्या हो जाता है ऑफिस ओवरहेड हो जाता है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अभी बात करते हैं factory on cost. Factory on cost हमेशा हम लेबर के अकॉर्डिंग चार्ज करेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर फैक्ट्री ओवरहेड है फाइव थाउजेंड, लेबर है ten thousand, clear. Five thousand divide by labour ten thousand multiply by hundred, कितना आ जाएगा fifty percent factory on cost. अब बात करते हैं ऑफिस Oncost की। सो ऑफिस Oncost जो है उस जो पहले वाली कॉस्ट फाइंड आउट हुई है, मींस वर्क कॉस्ट जो फाइंड आउट हुई है उससे रिलेट होता है, तो उसके कंपैरिजन में हम निकालते हैं इसको, ठीक है। उसके प्रोपोर्शनल में निकालेंगे तो आ जाएगा हमारा क्या ऑफिस Oncost. जैसे कि ऑफिस ओवरहेड कितना है फाइव थाउजेंड, Work cost means factory cost कितनी आई है, thirty five thousand. So five thousand divide by factory cost thirty five thousand multiply by hundred. Percentage निकालने के लिए हम मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करते हैं, तो जो भी आ जाएगा वो क्या होगा आपका ऑफिस ONCOST. ऐसे ही सेलिंग ONCOST भी हम फाइंड आउट करते हैं। तो जब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को, तो ये सारी चीज़ें वहाँ मिलेंगी, तो आपको और भी बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। और मुझे यकीन है आज के इस वीडियो में ये जो छोटे टर्म्स हैं, क्या है overhead, indirect expenses and on cost को हम किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, मैं आपको अच्छे से समझा पाई होंगी। और अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए विजिटर हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। And thank you so much for watching this video.